हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel, another day another vlog in my life. कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। आ, मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक मज़े में। तो जनाब आज मैंने सोचा बहुत टाइम हो गया था कि आपके साथ मैंने अपनी मॉर्निंग या किसी तरह की भी रूटीन शेयर नहीं की थी। तो आज मैंने सुबह ही सुबह जब मैं उठी तो मैंने सोच लिया था कि आज मैं आपके साथ अपनी morning routine शेयर करूँगी। तो उसको मैंने फिल्म करना शुरू कर दिया था। अभी इंट्रो बना रही हूँ। दजाना को मैंने ब्रेकफास्ट बना के भेज दिया, वो मैं अभी क्लिप दिखाती हूँ। इसके बाद आप देख सकते हैं कि मैंने उसके लिए क्या बनाया था और लंच वगैरह की रूटीन, उसका लंच जो मैंने पैक किया था। अभी मैं जा रही थी किचन में, मैं छोटे बच्चे वाले ब्रेकफास्ट बनाने वाली थी।
बनाने
एक्चुअली लंच इसलिए नहीं बनाना, तो अभी मैं जा रही थी जी किचन में, तो मुझे बनाना था छोटे बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट।
होता।
मैंने सोचा चलें थोड़ा इंट्रो बनाती हूँ, उसके बाद जाती हूँ ब्रेकफास्ट बनाती हूँ। तो आज आपके साथ मैंने सिर्फ अपने ब्रेकफास्ट की रूटीन शेयर करनी है। इंशाअल्लाह फिर डिनर की करूँगी, फिर किस दिन आपके साथ फुल डे की करूँगी, क्योंकि अदरवाइज वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, मुझे उसकी एडिटिंग में बड़ा टाइम लग जाता है। क्योंकि डेली व्लॉगिंग में एक प्रॉब्लम होता है कि आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं बचता जिसमें आप ये सारे काम करते हैं। तो मुझे यही मेरा दिल करता है कि बस मैं दस बारह मिनट की वीडियो बना दूँ। दस बारह मिनट की वीडियो बनाने के लिए भी आपको तकरीबन आधे पौने घंटे का फिल्म करना पड़ता है, उसमें से फिर आप दस बारह मिनट की वीडियो निकालते हैं और आप आपके लिए मैं उसको एडिट करती हूँ, उस पर वॉइस ओवर करती हूँ और फिर मैं उसको उसका थंबनेल बनाना है, इतने काम होते हैं। तो मेरी कोशिश होती है कि बहुत ज़्यादा लेंथी वीडियो ना हो। अगर लेंथी वीडियो होती है तो फिर मुझे बहुत देर हो जाती है वीडियो को अपलोड करने में। तो चलें जनाब, चलती हूँ, लेके जाती हूँ आपको, मैं अपनी दिखाती हूँ एज अ मॉम मेरी breakfast routine क्या है मॉर्निंग की। तो आप मुझे पता है कि बहुत सारे लोग मेरी इस रूटीन के साथ रिलेट करेंगे। तो चलें चल के देखते हैं कि मैं किस तरीके से अपनी फैमिली को ब्रेकफास्ट वगैरह बना के देती हूँ, क्या मेरा रूटीन होता है। सो लेट्स गो टुगेदर।
चलें जनाब, तो हम शुरुआत करते हैं दजाना के ब्रेकफास्ट से। उसको आजकल रोज़ क्रेज़ हुआ हुआ है खाने का जी, उसको खाने होते हैं जी ये पैनकेक्स, और वो मैं आपको पता घर में बनाती हूँ। इसकी रेसिपी अगर आपको याद हो तो बेबरस ने कुकिंग की थी, उसने पैनकेक्स बनाए तो उसकी रेसिपी मैंने आपको कंप्लीट दी थी। उसका लिंक मैं छोड़ दूँगी इधर राइट हैंड साइड के कॉर्नर पे, अगर आपको चाहिए होगा तो आप जाएँ क्लिक कर लें और बहुत मज़े के झटपट बनने वाले पैन केक की रेसिपी आपको मिल जाएगी। साथ ही मैंने रख दिया है जी उसका पिज़्ज़ा लंच के लिए, जो उसको लंच लेके जाना है उसके लिए पिज़्ज़ा मैंने ले लिया। अभी मैं साथ उसके एप्पल कट करूँगी क्योंकि ये टू जो मेन चीज़ें हैं वो ये लेके जाता है, उसके अलावा कोई भी छोटे मोटे स्नैक्स होते हैं उसके लिए। तो एप्पल को भी ऐसे ही कट करके दूँगी उसको, क्योंकि अगर मैं उसको पूरा एप्पल देती हूँ तो कहता है बैग में वो पूरे अच्छे तरीके से फिट नहीं आता। तो ये सारी प्रेपरेशन मैंने दजाना के, अभी दजाना ऊपर से शॉवर लेके निकल आ, निकल आया, मुझे आवाज़ आ रही कि वो टीवी लाउंज में बैठा है ऊपर और वो टीवी देख रहा है। तो अभी उस इन बिटवीन में आप उसका ब्रेकफास्ट बनाऊंगी, उसका लंच पैक करूंगी, फिर वो आएगा खाएगा और वो फिर लेके चला जाएगा। यानी उसके टाइमिंग बहुत जल्दी जल्दी वाले होते हैं।
अगर आपको याद होगा जब विंटर में मैं व्लॉगिंग किया करती थी और मैंने आपके साथ अपने ब्रेकफास्ट की या मॉर्निंग की रूटीन शेयर की थी तो वो इतना डार्क होता था, बहुत डार्क होता था। अभी चूँकि दिन लंबे हो चुके हैं इसलिए वो सारा का सारा जो वह आपको लग रहा है कितनी रोशनी होगी, बहुत टाइम हो गया। हालांकि अभी सवा सात या सात का टाइम है, साढ़े सात बजे वाली दुजाना बस पकड़ता है। तो आप देखिए पहले मैंने दूध लिया, दूध में मैंने डाला था विनीगर, उसको मैंने पाँच मिनट के लिए रखा, उसमें मैंने एग डाला। अब मैं उसमें ऐड करी हूँ ये शुगर है, baking powder, baking soda, salt, या ये तीन चार चीज़ें मैंने इकट्ठी वो ऐड कर दी हैं। अब मैं साथ में इसके ऐड करूँगी जी मैदा। आपको क्वांटिटी नहीं बता रही क्योंकि पहले मैं क्वांटिटी बड़ी मेजर करती थी, अब मुझे अंदाज़ा हो गया तो मैं अपने अंदाज़े पे ही डालती हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े ही मज़े के बनते हैं, झटपट बन जाते हैं, पाँच मिनट लगता है आप इसको मिक्सचर को बनाएं और आराम से बच्चों को बना के दे दें। अगर आपके बच्चे खाते हैं, ऊपर फ्रूट लाइक क्रीम डालना चाहते हैं, फ्रूट्स डालना चाहते हैं। दजाना पहले तो बिल्कुल सिंपल खा रहा था, अभी कुछ दिनों से उसको थोड़ा सा ये शौक़ चढ़ा है कि उसके ऊपर वो मेपल सिरप कहता है कि मुझे डाल के दे दें, अदरवाइज़ उसको ज़्यादा इतना शौक़ नहीं है। तो बस इसके मिक्सचर को मैंने अच्छे तरीके से मिक्स करना ताकि इसके अंदर कोई भी किसी किसी का लम्स या कोई किसी किस्म की कोई गुठली ना बने। एक स्मूथ, बहुत ज़्यादा स्मूथ बैटर होना चाहिए। अब मैंने तवा रख दिया गर्म होने के लिए, साथ में दुजाना का लंच हो चुका है पैक। ये देखें पिज़्ज़ा भी मुझे याद है जब शुरू शुरू में करती थी मैं गर्म पिज़्ज़ा पैक करती थी, फिर मुझे किसी सब्सक्राइबर ने बोला था कि प्लीज़ इसको गर्म को ज़िप लॉक बैग में ना डाला करें। तो अब मैं ज़िप लॉक में अगर डालना होता है तो मैं इसको अच्छे से पहले ठंडा होने देती हूँ, उसके बाद कट करके मैं उसके अंदर डाल देती हूँ, क्योंकि ये ईजी होता है, दुजाना खाता है फिर इसको वहीं पे गार्बेज कर देता है, उसको घर में वापस नहीं लाना पड़ता। पैनकेक्स बन रहे हैं, आप देखें कोई शेप पे मैं इतना ध्यान नहीं देती, किसी की गोल शेप होती है, किसी की ओवल होती है, किसी की कोई shape doesn't matter, taste matters a lot. जब कोई गेस्ट आते हैं तो फिर मैं शेप पे भी ध्यान देती हूँ, अदरवाइज़ <laughs> जैसे बन जाए। क्योंकि अभी आप देख लें अगर आपको टाइम नज़र आ रहा हो तो तकरीबन सवा सात का टाइम है और दुजाना के निकलने में तकरीबन अब बारह तेरह मिनट रह गए हैं। अभी उसको ये नाश्ता करना है, लेकिन लंच वगैरह उसने पैक कर लिया है। तो बस पैनकेक्स भी हमारे हो गए हैं रेडी। इसको मैं इसके ऊपर डालूंगी मेपल सिरप और दुजाना को दे दूंगी, वो खा लेगा। फिर मैं क्या करूँगी, छोटे बच्चों का ब्रेकफास्ट तैयार करने से पहले ऊपर जाऊँगी, उनको उठाऊंगी ताकि वो चले जाएं वॉशरूम में तैयार होने के लिए। वन बाय वन उनको मैं कपड़े निकाल के दे देती हूँ। जब वो तैयार हो जाते हैं तो तैयार होने के बाद वो नीचे आते हैं अपना ब्रेकफास्ट लेने के लिए, क्योंकि ब्रेकफास्ट का टाइम हमारे घर में सबका डिफरेंट है, कोई किसी टाइम पे करता है, कोई किसी टाइम पे करता है, तो इसलिए कोई एक ख़ास टाइम नहीं है हम लोगों का। तो दजाना का देखें हो गया नाश्ता रेडी, लंच रेडी। ये सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जो मुझे अकॉर्डिंग टू टाइम करनी होती है, अदरवाइज़ बच्चे घर में हैं, घर से स्कूल कर रहे हैं, किसी का थोड़ा लेट हो जाए, जल्दी हो जाए तो उसमें वो इतना मैटर नहीं करता। तो ये अब दजाना खैर से स्कूल के लिए निकल रहा है, ये जाएगा तो इसके बाद मैं स्ट्रेट ऊपर चली जाऊंगी। आप ज़रा बाहर का वेदर देखें, कितना कितनी रोशनी है और आजकल इतनी गर्मी हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी है। आ, अच्छा खासा गर्म टेम्परेचर चल रहा है आजकल हमारे पास।
है। लेकिन वही बात है, हम इंसान हैं, हर हाल में जब स्नो होती है तो हमें स्नो अच्छी नहीं लगती, गर्मी आती है तो हम गर्मी के लिए बहुत ज़्यादा शिकायतें करते हैं, लेकिन गर्मी बेटर है स्नो से <laughs> क्योंकि घर में एयर कंडीशन चला लो तो आराम से गुजारा अच्छा हो जाता है। तो चलें जनाब, जाना निकल गया, अब मैं आ गई हूँ। पहले मैं ऊपर गई थी, वो मैंने दिखाया नहीं आपको क्योंकि आज मैं ब्रेकफास्ट की आपके साथ रूटीन शेयर कर रही हूँ। बच्चों को मैंने छोड़ उठा दिया, उनको कपड़े दे दिए, वो लोग अपने अपने बारी में जाएंगे, वॉशरूम चेंज कर लेंगे और उसके बाद नीचे आएंगे और अपना अपना नाश्ता लेना स्टार्ट कर देंगे। तो जान मीकाइल एंड जिब्राइल दोनों को चाहिए हैं जी रोटी एंड सालन। आ, मैंने कल आपको बताया था कि कल मेरे पास सालन बनाया हुआ था, मैंने बीफ का मटर गोश्त था तो वो मेरे पास पड़ा है नाश्ते के लिए, वही हम खाएंगे नाश्ते में। कोई रोटी के साथ खाएगा तो कोई उसको ब्रेड एंड एग ले लेगा। सो यही मेरे बच्चों का नाश्ता होता है, बहुत ज़्यादा मेहनत वाला नाश्ता नहीं होता, लेकिन माशाल्लाह चूँकि लोग ज़्यादा हैं तो इस पर काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है हमें नाश्ता बनाने में। तो रोटी दोनों की बन जाएगी, उसके साथ ही मैं इस रोटी के पीसेस कर दूंगी। जिस तरह आपने देखी है बड़े लोगों ने मेरी इस <laughs> टिप को बड़ा पसंद भी किया और उन्होंने बोला कि हम अपने बच्चों को भी अब ऐसे ही देते हैं और बड़ा ईजीली हमारे बच्चे उसको खा लेते हैं। अब हमें बच्चों को ख़ुद खिलाना नहीं पड़ता। जब आप छोटे छोटे पीसेस कट कर लेते हैं ना तो बच्चों के लिए खाना बड़ा ही आसान हो जाता है। तो बस इधर देखें एक रोटी तैयार हो गई है, उसको मैं अभी कट करूँगी। इन the mean while मैं दूसरी रोटी रख दूँगी तवे पे, वो भी जल्दी जल्दी बन जाएगी। और सालन का भी एक सर दर्द है क्योंकि मैंने मटर बनाए हैं, तो मटर मेरे घर में मीकाइल को बहुत अच्छे लगते हैं, तो वो कहता है पूरे घर के लोगों के मटर मुझे मिल जाएं। और जो जिब्राइल है उसको तो पीस बहुत बुरे लगते हैं, तो उसको होता है कि मुझे आ, पीस दे दो बोटी के साथ, मुझे सालन दे दो, लेकिन उसके अंदर मटर ना आए। तो ये इतना मुश्किल काम है कि एक को बहुत ज़्यादा मटर चाहिए, एक को कम <laughs> मटर चाहिए। तो बस उन लोगों को उनके हिसाब से दे दूँगी उनके नाश्ते पैक करके। एंड then इसके बाद बारी आ जाएगी मेरी और नवीद की, जो कि हम थोड़ी देर ठहर के करेंगे। इतने में मैं नवीद की चाय रख दूँगी बनने के लिए। नवीद उठ चुके होंगे, वो फ्रेश अप होकर नीचे आ जाएंगे। नाश्ता हम दोनों इकट्ठा ही करते हैं। तो इस तरीके से मैं मॉर्निंग में उठती हूँ और सारे बच्चों का अपनी अपनी बारी पे नाश्ता बनाती हूँ, उनको तैयार करवाती हूँ। फिर जब वो चले जाते हैं अपनी क्लासेस में, उसके बाद मेरी क्लीनिंग का सिलसिला स्टार्ट हो जाता है। तो ये है जी वो सालन जो मैंने बनाया था, और ये है वो प्रॉब्लम जो मैं भी आपको <laughs> दिखाऊंगी कि एक को ज़्यादा सारे पीस चाहिए, ज़्यादा सारे मटर चाहिए, दूसरे को कुछ भी नहीं चाहिए। तो ये प्रॉब्लम आपके घर में भी होता होगा, आप लोग ये रिलेट करेंगे कि एक चीज़ आप बनाते हैं ना तो हर बच्चे की चॉइस डिफरेंट है। अगर सब वो लोग चीज़ खाते हैं ना तो उसको खाने का स्टाइल डिफरेंट है। तो ये मुझे इतना मुश्किल लगता है। और अगर एक पीस भी आ जाता ना मेरे ये जिब्राइल के याद जाना कि दोनों को पीस पसंद नहीं है, तो वो उठा के ना चम्मच पे लेके आते हैं कि अम्मा इसको ये आप खा लें या इसको गार्बेज कर दें, हमें ये नहीं खाना, हमें अपने प्लेट के अंदर ये बिल्कुल भी नज़र ना आए। तो ये मुझे बड़ा ही मसला लगता है। मीकाइल वो बोटी नहीं खाता, उसको ना चिकन की बोटी अच्छी लगती है ना बीफ की बोटी अच्छी लगती है। वो कीमा खाता है, कोफ्ते खाता है, लेकिन उसको बोटी अच्छी नहीं लगती, लेकिन उसको कोई भी सालन खिला दें।
आ, उसके लिए तो सालन कुछ भी बना है, दाल है, सालन लाइक सब्ज़ी बनी है, कुछ बना है, उसको रोटी के साथ दे दें वो आराम से खाएगा, लेकिन वो गोश्त नहीं खाता। तो ये इतना <laughs> प्रॉब्लम है मेरे घर में। खैर एक बात है कि मैं जो चीज़ बनाती हूँ खिलाती मैं सबको वही हूँ, मैं बार बार इनको डिफरेंट चीज़ें ऑफ़र नहीं करती हूँ, क्योंकि मैं बोलती हूँ जो पका है सब वही खाओ। हाँ उस चीज़ में अगर आप लोगों ने कोई चीज़ पिक करनी है या आपने ड्रॉप करनी है तो कर लो। लाइक अगर किसी को मटर खाने हैं तो खा लो, नहीं खाने हैं तो निकाल दो, लेकिन खाना यही सालन है, इस सालन के अलावा दूसरी कोई ऑप्शन नहीं है हमारे घर में। तो ये तो जो झंझट है ना ये तो चलता ही रहता है। तो मीकाइल को जैसे अब नाश्ते के साथ दूध अच्छा लगता है, जिब्राइल को नाश्ते के साथ पानी अच्छा लगता है, दजाना को नाश्ते के साथ जूस अच्छा लगता है। <laughs> नवीद चाय लेते हैं नाश्ते के साथ और मैं भी जूस पीती हूँ। और बैबरस के मूड पे डिपेंड करता है, कभी वो दूध लेती है कुकीज़ के साथ और दूध लेती है वो ब्रेड के साथ, और कभी वो कुछ भी नहीं खाती और वो लंच टाइम तक वो कहती है मुझे कुछ नहीं खाना, तो लंच के बाद मैं उसको उसकी पसंद की कोई भी चीज़ दे देती हूँ। तो ये है जी मीकाइल का ब्रेकफास्ट, बस अभी वो आएगा, उठाएगा और लेके चला जाएगा। ब्रेकफास्ट हम लोग एक टाइम पे एक टेबल पे बैठ के नहीं खाते हैं क्योंकि सबकी टाइमिंग डिफरेंट है। ये मीकाइल अभी देखें शॉवर लेके आया, अभी बाल उसके सारे ख़राब हैं क्योंकि वो ड्राई होने का वेट कर रहा था, क्योंकि इससे इसके बाल सही तरीके से बनते नहीं है, बहुत हैवी है तो मुझे बनाने पड़ते हैं। और ये है जी जिब्राइल का ब्रेकफास्ट, वो अपने आ, काम वो ऊपर गई, वो लाइक उसने बाल वगैरह कंघी किए, उसने वो फ्रेश अप हो गई, ब्रश वगैरह करके वो नीचे आ गई है। वो उस वो साथ ही अपना होमवर्क करना स्टार्ट कर देती है। तो उसको चाहिए होता है ठंडा पानी, लाइक वो आ, उसको ठंडा पानी अच्छा लगता है मॉर्निंग में पीना, तो वो पानी पिएगी और साथ नाश्ता करेगी। आज ज़माने बाद मेरा दिल किया कि मैं पराठा खाऊं, लाइक इतनी मुद्दत के बाद कि मैं आपको बता नहीं सकती, मुझे ख़ुद भी याद नहीं कि लास्ट टाइम मैंने अपने लिए पराठा कब बनाया था। हाँ मैं पराठा टेस्ट करती हूँ, कभी बच्चों के यहाँ से नवाला ले लिया, कभी नवीद खा रहे हैं तो उनके पराठे में से एक आध नवाला ले लेती हूँ, लेकिन अपने लिए मैं नहीं बनाती। तो आज मेरा दिल कर रहा था कि मैं पराठा खाऊँ, तो आप यकीन करें मैंने अपनी रोटी के साइज़ से भी छोटा सा मैंने आटे का पेड़ा बनाया और उसमें मैं अब अच्छा सा मार्जरीन लगा रही हूँ, और या बटर मार्जरीन जो भी आपको चाहिए हो, जो भी आप लगाना चाहें उसका अच्छा सा मैं बनाऊँगी परतों वाला पराठा, और मैं करूँगी आज paratha enjoy. I don't know like मुझे क्योंकि वॉइस ओवर मैं बाद में करी तो मुझे नवीद कहते हैं खैर है तुम पराठा बना के बैठी हो अपने लिए। मैंने कहा आज मेरा बड़ा दिल कर रहा था, और ये मेरा रात को दिल किया कि मैं सुबह उठ के पराठा खाऊंगी, और मैंने कहा चलें बनाती हूँ। तो भी आप देख लें छोटा सा मैंने पराठा बनाया, बहुत ही छोटे साइज़ का है, लेकिन पराठा तो पराठा होता है, काफ़ी ज़्यादा हैवी होता है। मुझे पता ही है मैं खाऊंगी तो उसके बाद पूरा दिन शाम तक तो मुझे किसी तरीके की कोई भूख नहीं लगने वाली। तो क्रिस्पी मज़ेदार पराठा बन रहा है, उधर हस्बैंड की चाय बन रही है, साथ हम लोगों के पास सालन भी है, और साथ हम बनाएंगे अंडा भी, क्योंकि अंडा पराठा सालन और साथ में जूस, ओ हो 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 इतना ज़ालिम ये कॉम्बो है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। अभी ट्राई करूँगी तो आपको दिखाऊंगी कि इतने अरसे के बाद खाने का क्या मज़ा आया मुझे। तो बस ये बन गया जी मेरा, मैंने बनाया था पराठा, नवीद की मैंने रोटी बनाई थी वो दिखाई नहीं। फ्राइड एग्स बनाऊंगी। नवीद को वैसे ज़्यादा ऑमलेट अच्छे लगते हैं, लेकिन वो बेचारे बोलते हैं, कहते हैं जिस चीज़ का मेरा बेगम मेरी बेगम का दिल होता है वही बना के मुझे भी दे देती है।
तो ये है जी मेरा आज का ब्रेकफास्ट। आप चेक करें कि ये मेरी हिस्ट्री में शायद जब से मैं यूट्यूब करी मैंने फ़र्स्ट टाइम इतना हैवी नाश्ता अपने लिए बनाया, क्योंकि मैं खाती ही नहीं हूँ नाश्ता। तो ये नाश्ता मैं अब करूँगी आपके सामने ट्राई, मज़ेदार, यकीन करें वॉइस ओवर करते हुए मेरा मुंह में पानी आ रहा था। तो अंडा भी मिक्स करूँगी, सालन भी मिक्स करूँगी और जब मैं इसको खाऊँगी और एंड पे मैं जूस पीऊँगी तो हाँ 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 इतना मज़ा आएगा कि मैं आपको बता नहीं सकती। और कैमरे पे खाना मुझे बड़ा अजीब लगता है, लेकिन क्या करूँ, करना पड़ता है कभी कभी ताकि आपको दिखा सकूँ कि आज मैं भी पराठे खा रही हूँ। मुझे बड़ा ही मज़े का लगा, इतना यमी था। और मैं नवीद को बोल रही थी कि आपको पराठा चाहिए, तो कहते नहीं नहीं मैं रोटी ही खाऊँगा। तो जनाब इस तरीके से मैंने आज किया इतना बेहतरीन, और कहते हैं ना कि आलीशान सा मैंने नाश्ता किया, बड़ा स्पेशल नाश्ता मैंने किया आज ख़ुद के लिए बनाया। मैं नॉर्मली इस तरह के नाश्ते करती नहीं हूँ, तो जब मैं करती हूँ ना, जब मैं हलवा पूरी भी खाने जाती हूँ, जब मैं कर लेती हूँ ना, तो मुझे बाद में कभी कभी मैं ना पछताती भी कि क्यों कर लिया था, नॉर्मल नाश्ता करती। लेकिन वो जब क्रेविंग्स होती है ना, तो वो क्रेविंग आपकी ऐसे ही पूरी होती है कि जब तक आप खाते नहीं आपको मज़ा नहीं आता। और खाना तो ओहो हो मेरी फेवरेट चीज़ है। तो चलें जनाब, यही था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का व्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा। आपसे लूँगी इजाज़त और ख़ुद करूँगी अपना नाश्ता इंजॉय। अगर आपको मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ कल आपके साथ सेम टाइम पे सेम चैनल पे एक नए व्लॉग के साथ। तब तक रखिएगा आप अपना ख्याल, मुझे रखिएगा दुआओं में याद, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा आज का ये व्लॉग कैसा लगा। टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।